हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel RCE concept में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं gp2 के बारे में कि gp2 होता क्या है और इससे जुड़े सारे डिटेल्स के बारे में हम जानेंगे। जैसे gp2 होता क्या है और इसका यूज़ कहाँ करते हैं और इसके एडवांटेज और एप्लीकेशन क्या होते हैं और इसको इस्तेमाल करने का प्रोसीजर क्या होता है और इसको स्टोर वगैरह करने के बारे में हम बात करेंगे। इसके लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, gp2 एक, एक तरह से पोर्टलैंड सीमेंट हो, सीमेंट का मिश्रण होता है जिसमें कुछ केमिकल और इंग्रेडिएंट मिले होते हैं जो इसके प्लास्टिक स्टेट में एक्सपेंशन को कंट्रोल करते हैं और इसमें पानी की ज़रूरत कम पड़ती है, फिर भी यह जल्दी स्ट्रेंथ गेन करता है और ज़्यादा स्ट्रेंथ गेन करता है। gp2 को कई नामों से जानते हैं जैसे Fusroc और Conbextra. अब हम आते हैं इसके यूज़ पर कि इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं। इसका इस्तेमाल हम ग्राउटिंग में करते हैं जहाँ स्टैटिक और डायनेमिक लोड लगते हैं, जैसे turbine, compressor, boiler feed pump, इन सब के बेस प्लेट के नीचे हम ग्राउटिंग में मतलब ग्राउटिंग करने में उसमें इस्तेमाल करते हैं। इसमें हमें कोई एग्रीगेट और सैंड या डस्ट ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब हम बात करते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। इसमें हमें कोई मेटेलिक आयरन का यूज नहीं करना हो पड़ता है और यह प्री पैक्ड मटेरियल होता है जिससे हमें ऑन साइट इस्तेमाल करने में आसानी होती है और यह बिना क्लोराइड के हाई स्ट्रेंथ डेवलप करता है। इसकी ग्राउटिंग हार्ड और ड्यूरेबल होती है। यह फ्री फ्लो होता है और यह ग्रेविटी फ्लो के कारण अपने आप ही लेवल हो जाता है और इसका हाई लोड बेयरिंग वाले एरिया में इस्तेमाल करते हैं। अब हम बात करते हैं इसके मिक्सिंग की। इसके मिक्सिंग के लिए अगर हमारी क्वांटिटी कम है तो हम हैंड ग्राइंडर मिक्सर का इस्तेमाल करते हैं। अदरवाइज अगर हमारा क्वांटिटी ज़्यादा है तो हमें मिक्सर मशीन का इस्तेमाल करना होता है। हमारा gp2 का एक बैग 25 केजी में अवेलेबल होता है और इसे एक बार में ही इस्तेमाल करना होता है बैग खुलने के बाद। हमें वाटर टू पाउडर रेशियो 0.17 से 0.18 रखना होता है। इसका मतलब हमें एक बैग यानी कि 25 केजी gp2 cement में 4 से 4.5 लीटर पानी का इस्तेमाल करना होता है, जिससे एक फ्लोएबल पेस्ट तैयार हो सके। तो चलिए अब हम प्रैक्टिकल दिखाते हैं। इसके लिए हमने एक एक लीटर का जार लिया है ताकि हम पानी को मेजर करके डाल सकें। हमने जार में पानी एक लीटर तक भर लिया है और एक मग है हमारे पास और हम इससे पानी को नाप लेंगे ताकि हमें पानी डालने में आसानी हो और हमारे टाइम का बचत हो। हमने चार लीटर पानी ले लिया।
अब हम Gp2 cement को पानी में डालकर मिक्स कर लेंगे और ध्यान रहे इसे एक बार में ही मिक्स नहीं करना है, इसे थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे ताकि हमारा Gp2 अच्छे से मिक्स हो सके। अब हमारा Gp2 paste तैयार हो चुका है। अब इसे हम इस्तेमाल करेंगे बेस प्लेट के नीचे। आप देख सकते हैं दोस्तों, इधर हमने बेस प्लेट के चारों तरफ फ्रेमिंग कर रखा है और इसमें हम Gp2 को डाल रहे हैं और ये सेल्फ लेवल हो जाएगा। उसके बाद ये सेट होने के बाद ये स्ट्रेंथ गेन कर लेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.